नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो Filmi Opinion. तो अब हम रिव्यू करेंगे latest Bollywood release movie Chandigarh Kare Aashiqui film की, और जो आज ही रिलीज हुआ है। और आप जानते हो इस फिल्म में आ, बहुत दिन बाद आपको दिखेंगे ayushmankhurana, साथ ही में Vaani Kapoor। और इस फिल्म को जो है Abhishek Kapoor ने डायरेक्ट की है, जिन्होंने इससे पहले रॉक ऑन केदारनाथ जैसी मूवी भी डायरेक्ट कर चुके हैं। तो फिल्म बेसिकली जो है एक चंडीगढ़ शहर की है, जहाँ पे एक जिम इंस्ट्रक्टर के भूमिका में पहली बार दिख रहे हैं ayushmankhurana और एक जुम्बा टीचर के भूमिका में दिखेंगी Vaani Kapoor. ये फिल्म की जो कहानी है, ये कहानी थोड़ी बहुत जो है मिलती जुलती एम एक्स प्लेयर की एक वेब सीरीज जिसका नाम था पति पत्नी और पंगा, उससे मिलता जुलता है, लेकिन ट्रस्ट मी स्क्रीन प्ले में काफ़ी डिफरेंस है और ये फिल्म एकदम अलग है। तो अगर ये सोच रहे हो कि अरे पति पत्नी और पंगा तो मैंने देखा है, इसको नहीं देखने से भी चलेगा, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि ये फिल्म जो है काफ़ी खास फिल्म है और फिल्म की जो आप बोल सकते हो मैसेज है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और काफ़ी दमदार है। दोस्तों, सोसाइटी में एक जो थर्ड जेंडर जो है, जिसका एग्जिस्टेंस आज तो ऑफिशियली हाई कोर्ट बोल देने के बाद जो है सुप्रीम कोर्ट का जो राय जो आ चुका है, उसके बाद तो अब हम मजबूर है इसको मानने के लिए। लेकिन क्या सोशल जो मान्यता है, क्या हम लोग उसको देते हैं, क्या हम लोग इनको अपने परिवार में अपना सकते हैं, क्या हम खुद इनसे जो है वो चीज़ जो है रिलेशन वो क्या डेवलप कर सकते हैं, क्या हम लोग उनको अछूत समझते हैं? तो ये सारे जो बहुत तगड़े सवाल है ना, वो सवाल जो है इसमें पूछा गया है। तो ये फिल्म की सबसे बड़ी पॉजिटिव जो मुझे लगा कि इतने भारी भरकम जो शब्द है कि आ, किसी को अपनाना, एलजीबीटी कम्युनिटी की आ, लोगों को अपन खुद आ, क्या बोल सकते हैं आपके फैमिली में अडॉप्ट कर लेना, ये सारी चीज़ें जो है इसको बहुत आसान और सहल आ, सरल तरीके से इसको दिखाया गया है कि आपको कहीं पे भी नहीं लगेगा कि आप बहुत सीरियस एक मूवी देख रहे हो। तो इसमें मज़े के साथ साथ इसका जो है ये आपका भी मज़ा जो है वो लिया गया है। डायरेक्टर ने बहुत बाखूबी से जो है ना अपना एजुकेशन सिस्टम उसके गाल पे एक तमाचा मारा है, क्योंकि हमारे जो एजुकेशन सिस्टम है वो सिस्टम ही हमें नहीं सिखाती है कि ये लोग अलग नहीं है, ये नेचुरल है, तो उसको दिखाया गया है। इस फिल्म के अंदर में डॉक्टर्स क्या समझते हैं, या फिर मान लीजिए इंटरनेट्स में जो जो वीडियोस अवेलेबल है, या फिर जो टेस्टिमनीज है, क्या हम लोग उसको पढ़ते हैं, क्या हम लोग इसको जानने की कोशिश करते हैं, क्या हम लोग इनको अपना सकते हैं? तो ये बहुत बड़ा एक सवाल है जिसको आपके सामने रखा गया है। डायरेक्टर का काम कमाल की है इस फिल्म की, because of the screen play and the story line. अब बात करते हैं ayushmankhurana की, जो अपने फिल्म में बहुत ज़्यादा इम्प्रोवाइज़ करते हैं, डिफरेंट तरीके का कैरेक्टर जो है वो प्ले करते हैं। इसमें भी अलग कुछ नहीं है, उन्होंने काफ़ी जो है बॉडी के ऊपर अपना काम किया और उनका लुक्स वगैरह जो है बहुत उन्होंने वर्कआउट किया है, वो ब्रिलियंट दिख रहा है यहाँ पे।
लेकिन मैं कहूँगा Vaani Kapoor ने इस तरीके का कैरेक्टर चुन के मैं कह सकता हूँ कि एज एन एक्टर वो अपना जो है ना दावा पेश कर दिया है। क्योंकि देखिए Vaani Kapoor अब तक जो जो फिल्म अक्षय कुमार के साथ ज़्यादा मतलब उनको वो दिखते हैं तो नॉर्मली वो सब फिल्म्स के अंदर में उनको एक्टिंग करने का वो मौका मिलता नहीं है। तो इसके अंदर में उनको जो मौका मिला है ना और उन्होंने इसको जो लपका है वो काम कमाल किया है। तो बहुत बढ़िया लगा मुझे यहाँ पे Vaani Kapoor जो इस कैरेक्टर को प्ले कर रहे हैं एक ट्रांस गर्ल की, और साथ ही में ayushmankhurana, क्या ट्रांसफॉर्मेशन है बॉस, बहुत ही बढ़िया उन्होंने काम किया इसके अंदर में। और अब इस फिल्म की अगर मैं और भी सारी चीज़ें कहूँ कि डायलॉग्स बहुत चुन चुन के इसके डायलॉग्स जो है ना लिखे गए हैं, जो हम लोग इन तरी इस तरीके के जो ट्रांसजेंडर्स होते हैं उनको हम लोग छक्के बोलते हैं, उनके मजाक उड़ाते हैं, इसमें भी वो चीज़ को दिखाया गया है बिना कोई खौफ के, बिना कोई डर के, इसको एकदम मुंह के ऊपर बोला गया है। तो वो चीज़ मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। फिल्म की म्यूज़िक जो है वो अच्छा है, एंटरटेनिंग म्यूज़िक है, साथ में बैकग्राउंड स्कोर वगैरह जो है वो भी काफ़ी बढ़िया लग रहा है सुनने में। तो फिल्म जो है ना मेकिंग वाइज ना फिल्म काफ़ी बढ़िया बना है। और फिल्म की जो, जो रोमांटिक पार्ट है जहाँ पे ayushmankhurana और Vaani Kapoor जो लव मेकिंग जो जगह उनका दिखाता है वो भी काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में, वो भी काफ़ी रियलिस्टिक लग रहा है, वल्गर उतना भी नहीं लग रहा है जितना कि बहुत लोग इसके ऊपर बात कर रहे थे कि वल्गर सीन्स है। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। उसको बहुत अच्छे से इस्टेब्लिश इसलिए किया गया है कि शायद हम लोग एक ट्रांसजेंडर के साथ सेक्स तो कर सकते हैं, लेकिन जब पता चलता है कि वो ट्रांसजेंडर है उसके बाद हम लोग जो है ना उल्टी करते हैं ना, वो चीज़ को बहुत रॉ तरीके से यहाँ पे दिखाया गया है। कमाल है, मतलब इतना स्ट्रॉन्ग सोशल मैसेज जो ये फिल्म आपके सामने रखता है ना, वो बहुत ही बढ़िया लगा है मुझे देखने के लिए। फिल्म की अगर मैं बा-, बात करूँ नेगेटिव की, तो देखिए ऐसी फिल्म में ना नेगेटिव ज़्यादा होती नहीं है। जिस फिल्म का मुद्दा इतना तगड़ा है, जिस फिल्म का एग्जीक्यूशन उतना तगड़ा है ना, उस फिल्म में आप ज़्यादा कुछ नेगेटिव ढूंढने जाओगे ना, मत ढूंढिए। लेकिन एक ही चीज़ कहूँगा कि शायद ये आप अपने एकदम छोटे बच्चों के साथ नहीं देख सके, क्योंकि कुछ कुछ सीन्स जो है वो, आ, एटीन प्लस के लिए, आ, है। बाकी जो है फिल्म जो है वो परिवार के साथ देख सकते हो। और अरे मेरे, मुझे लगता है कि ये सब चीज़ों में ना बात होना चाहिए, सबके सामने खुलेआम सबको ही बात करना चाहिए। तो ये फिल्म जो है एक बोल सकते हो एक आईना है जो आपको दिखाने वाला है। तो मुझे तो बहुत ही बढ़िया लगा, कमाल का लगा ये फिल्म। और सबसे बढ़िया लगा उसका जो क्लाइमेक्स वाला पोर्शन है, ये भी एक बहुत एक बड़ा सीख है। हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल, इसके सामने जो अदर स्पोर्ट्स जो है ना वो पीछे चला जा रहा है। वेट लिफ्टिंग आज के डेट में इंडिया में एक बड़ा स्पोर्ट्स होने वाला है, उसका भी आगाज़ जो है इसके अंदर में कर दिया गया है बहुत, आ, अच्छे तरीके से। तो ये फिल्म की अंत है, आ, तो क्लाइमेक्स है, उसके बारे में ज़्यादा नहीं बात करेंगे। तो देखिए फिल्म जो है मज़ा आने वाला है। दोस्तों यही था मेरा chandigarhkareaashiqui मूवी की रिव्यू। जो अगर अच्छा लगा है तो इस, अ, वीडियो को डेफिनेटली लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ। चैनल में अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।